असलाम लेकुम एवरिवन आज मैं आपको सुपर हेल्दी ओट रटर्स बनाना से खाऊंगी इसमें मैंने कैबिज, प्यास, गाजर, स्वीट कॉन, कैपसिकम ये सारी फ्रोजन सबजियां जो मेरे पास अवेलबिल थी मैंने वो सब ली हैं आपके पास जो भी सबजी हो आपक चॉप करेंगे, मेक शूर ये फाइनली चॉप हो, आप कट भी कर सकते हैं लेकिन बहुत बारीक बारीक दिन आपको काटना पड़ेंगा ये आप देख सकते हैं कि ये बद्कुर फाइनली चॉप हो गया और मैं पिछले क्लिप में बताना बूल गई थी, मैंने इसमें दो कली लस्सन की भी डाली थी, मैंने गार्लिक आट किया था इसमें, वो भी इसके साथ चॉप हो गया तो, अब मैं इसमें ओट्स डालूगी, ये हमारा में इंग्रीडियन है, हमने इसको मैदे से रिप्लेस किया है, to make it more healthy, हम इसमें ओट्स डालेंगे, इसमें कोई भी पानी नहीं डालेंगे, क्योंकि हमारी सबजियां जो है, वो फ्रोजन है, और फ्रोजन सबजियां अपना पानी रिलीज करेंगी, तो हमारा ओट्स जो है, वो सारा कुछ एब्सॉप करके, खुद मुझे यहां पर ओट्स सोड़े कम लग रहे थे, इसमें मैंने एक्स्ट्रा ओट्स ओपर से और अट किया है, और मैंने यहां सॉल डाल दिया है, अब मैं इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सोय सॉस अट करूँगी, इसके बाद आप मुझे देखेंगे कि मैंने सॉस भी डाल सकते हैं, और अब मैं यहां पर बहुत थोड़ा सा वेरी लिटल तमेटो सॉस अट करूँगी, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी आप कर सकते हैं, इसको आप करने के बाद मैं ब्लैक पेपर डालोंगी, ब्लैक पेपर के बाद थोड़ा सा औरिगेन करेंगे, वेरी लिटल, आप यह सब अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी अज़स्ट कर सकते हैं, अब यहां पर मेरे पास रेड चली फ्लेक्स अवेलिबल नहीं थे, इसलिए मैंने एक सूखी लाल में ट्राय रेड चली को क्रश करके इसमें डाल दिया है, आप चाहें त मिक्स करने के बाद मैं एक क्लिप लेना बूल गई थी, मैंने इसमें एक चमच कॉन फ्लार आट किया है, आप देख सकते हैं, मुझसे वो क्लिप में सो गई थी, अब इसको मिक्स करेंगे फाइनल मिक्स, एन इस रेडी तो बी फ्राइड, प्राइड पिस प्राइड बूल लाइड दो खायां किया है, अब करते हैं, में। झाल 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 और हमने इनको deep fry किया है deep fry करने के बाद ये बिल्कुल ready है ready to be served आप इसको चाय के साथ serve कर सकते है and trust me guys it's amazing do try out अगर आपको recipe अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताईए and thank you please like share and subscribe कसे अभी जग़ को आपको reopen एंब को ऑल एंग